Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी टीचर तमन्ना और आज का ये जो मेरा वीडियो है ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। एक्चुअली जो लोग मुझे मेरे मेरा फेसबुक पेज फॉलो करते हैं उन्हें उन्होंने मुझसे ये रिक्वेस्ट किया है कि मैं एक ऐसा वीडियो बनाऊं जिसमें मैं उन्हें ये बताऊं कि लेसन प्लान पर मंथ के हिसाब से हम किस तरह से स्कूल्स में जो टीचर्स पढ़ाती हैं तो वो पर मंथ के हिसाब से लेसन प्लान कैसे बना सकती हैं, कैसे बनाया जाता है। तो उन्होंने ये मुझे रिक्वेस्ट किया है, तो इसीलिए ये वीडियो मैं बना रही हूँ। ये वीडियो बे, वीडियो बेसिकली जो है न्यू टीचर्स, जो फ्रेशर्स टीचर्स होती हैं, जो कि टीचिंग प्रोफेशन करना चाहती हैं या जिन्होंने अभी न्यू न्यू स्टार्ट किया है, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो रहेगा। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखें एंड uh, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि इसमें मैं आपको सारी वो डिटेल्स दे पाऊँ लेसन प्लान के लिए कि आपको लेसन प्लान बनाना जो है वो काफ़ी इजी लगने लगे, कोई भी आपको प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन फ्रेशर्स टीचर्स के साथ जो कि टीचिंग में टीचिंग प्रोफेशन में जाना चाहती हैं या फिर उन्होंने अभी-अभी शुरुआत की है, तो ये उनके लिए भी हेल्पफुल रहेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको एक स्कूल की एक डायरी है, ये मैं जहाँ जिस लोकेशन में रहती हूँ वहाँ पर ये सेठ सूरजमल जलान बालिका विद्यालय, मेरी एक स्टूडेंट का मैंने डायरी लेकर रखा है। तो ये उसकी स्कूल की डायरी है। यहाँ पर वो लोग जो है पर मंथ के हिसाब से उन्होंने अपना जो है लेसन प्लान बनाया है और इस तरह से वो डायरी के पीछे जो है प्रिंट करके देते हैं। यहाँ पर क्लास फाइव से स्टार्ट किया है उन्होंने। बच्चों के, छोटे बच्चों के लेसन प्लान इस डायरी में नहीं है, उन्होंने नहीं दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उन्होंने किस तरह से पर मंथ जो है अपना लेसन प्लान यहाँ पर प्रिंट किया है। जैसे कि हिंदी की एक जो उनका पहला प्रथम सत्र जो होगा उन्हों उसमें उन्होंने जो सेलेक्टिव जो चैप्टर्स उन्होंने सेलेक्ट किया है वो यहाँ पर उन्होंने लिखा है। जैसे कि जनवरी में वो पढ़ाएंगे भूल गया है क्यों इंसान, ये एक कविता है। 26 जनवरी की परेड, मतलब कि 26 में जनवरी जो हम लोग स्कूल में सेलिब्रेट करते हैं वो उन्होंने यहाँ पे लिखा है। किस्मत का खेल, व्याकरण में वो भाषा पढ़ाएंगे। व्याकरण का जो सबसे स्टार्टिंग जो भाषा हमारा होता है चैप्टर, वो करवाएंगे वो जनवरी मंथ में। तो जनवरी मंथ में वो ये सारे, ये कविता, ये एक चैप्टर जो है वो करवाएंगे। किस्मत का खेल ये भी, यानी कि दो चैप्टर, एक कविता और व्याकरण में भाषा का चैप्टर वो करवाएंगे। तो उन्होंने पूरा यहाँ लिख दिया है कि जनवरी में ये सारी चीज़ें होंगी। फिर फरवरी में उन्होंने मूर्ख मगरमच्छ की कहानी, ये एक कहानी है, कबड्डी, वह देश कौन सा है, ये एक कविता है। यानी कि फिर से दो चैप्टर और एक कविता, और व्याकरण में फिर वो करवाएंगे वर्ण विचार।
तो इस तरह कर कर के उन्होंने पूरा डिवाइड कर दिया है चैप्टर को, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, यानी कि ये वाला जो हिस्सा है इसमें वो दो महीना लेंगे, एक अप्रैल का और एक मई का, उसके बाद जून, जुलाई, इस तरह करके उन्होंने पूरा लेसन प्लान बनाया है। तो आप भी जब लेसन प्लान बनाने जाएंगे किसी भी सब्जेक्ट का, तो उसके लिए आपको सिलेबस पता होना चाहिए कि आपको सिलेबस क्या-क्या करवाना है बच्चे को, किसी भी क्लास का, चाहे वो यूकेजी हो, नर्सरी हो या फिर क्लास वन टू फाइव हो, जिस भी क्लास में आप पढ़ा रहे हो आपको सबसे पहले उसका सिलेबस, उस सब्जेक्ट का सिलेबस पता होना चाहिए। आप चाहे तो, और इसके लिए स्कूल की तरफ से टीचर्स को रेफरेंस बुक दिया जाता है। जैसे कि मैं जिस स्कूल में पढ़ाती हूँ तो वहाँ मुझे रेफरेंस बुक दिया जाता है। वहाँ पर जो भी, जैसे कि मैं आपको ये दिखाना चाहती हूँ, जैसे कि ये मेरी स्कूल का साइंस बुक है। इस साइंस बुक में पूरा यहाँ पर मुझे सिलेबस दिख रहा है कि यहाँ पर ये इलेवन सिलेबसेस है, ठीक है। तो यहाँ पे अब मुझे सेलेक्ट करना है कि पूरे वन ईयर में मैं इस इलेवन सिलेबस को किस तरह से पढ़ाऊँ, किस तरह से डिवाइड करके पढ़ाऊँ। तो जैसा कि आ, उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो टाइम टेबल होता है, एक टाइम टेबल होता है, टीचर्स का भी एक टाइम टेबल होता है कि आपको किस क्लास में कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाना जा पढ़ाने के लिए दिया जाता है। अगर आप एक ही क्लास के पूरे होल सब्जेक्ट के टीचर हो तब तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, आपको पता ही होता है, आप अपनी तरफ से भी जो है टाइम टेबल सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आप सेलेक्टिव टीचर हो, लाइक आप क्लास वन में मैथ पढ़ाते हो, फिर क्लास टू में आप इंग्लिश इंग्लिश लेती हैं एंड then class three में आप हिंदी पढ़ाती हैं, तो इसके लिए भी आपको टाइम टेबल दिया जाता है कि आपका इस इस दिन क्लास थ्री यानी कि क्लास टू में आपको हिंदी पढ़ाना है। तो उसमें आपको ये देखना होता है कि आपको पूरे आप चाहो तो एक मंथ का निकाल सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पर किया है कि आपको एक वीक में कितने हिंदी के क्लासेस मिल रहे हैं। जैसे मैंने यहाँ पर साइंस का किया है कि मुझे एक वीक में वन टू थ्री यानी Monday Wednesday Friday science class दिया दिया गया है मेरी क्लास का। लाइक मैं यू के जी लेती हूँ तो उसमें मुझे तीन जो है क्लासेस दिए गए हैं, तो मेरे पास एक हफ्ते में तीन क्लासेस है। उसके बाद पूरे मंथ में मुझे टोटल जो है ट्वेल्व क्लासेस मिल जाते हैं। इसी तरह करके मैंने इसको डिवाइड कर लिया है और मैंने देख लिया है कि मुझे टोटल किस तरह से क्लासेस मिलते हैं। और मेरे स्कूल में जिस तरह से एग्ज़ाम होता है, जैसे कि अगस्त में हाफ ईयरली एंड फेब में एनुअल, और फिर मार्च से न्यू सेशन हो जाता है। तो इसी तरह से आपको पहले अपने स्कूल का पूरा रूल पता करना होगा कि कब और कैसे वहाँ एग्ज़ाम्स होते हैं, आपको कितने क्लासेस दिए जा रहे हैं, कितने आपके पूरे मंथ में क्लासेस मिल रहे हैं और टोटल आपके कितने चैप्टर हैं जो कि आपको पूरे वन ईयर में कंप्लीट करना है, ठीक है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या किया है, जब मुझे अपने क्लास का पता चल गया कि मुझे इतना क्लासेस मिल रहे हैं पूरे सिक्स मंथ्स में, क्योंकि मैंने सिक्स मंथ्स इसलिए डिवाइड किया क्योंकि सिक्स सिक्स मंथ के बाद जो है एग्ज़ाम होता है। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने सिक्स जो चैप्टर्स है वो सेलेक्ट कर लिए हैं पहले टर्म के लिए। तो पहले टर्म के लिए मैंने जो सिक्स चैप्टर सेलेक्ट किए उसमें से मैंने मार्च मंथ में हु एम आई और माई फैमिली को रखा है, क्योंकि हु एम आई और माई फैमिली थोड़ा बहुत रिलेटेबल लगता है मुझे, क्योंकि हु एम आई जो है उसमें हम बच्चे को अपने बारे में सिखाते हैं बोलना, लाइक कि मेरा नाम, मेरा एज, जो बच-, जो भी हम बच्चे को स्कूल में सिखा रहे हैं उसका नाम, उसका एज, वो किस स्टैंडर्ड में पढ़ रहा है, इस तरह से हम उसे सिखाते हैं। उसके बाद हम उसके, उसको उसके फैमिली के बारे में बताते हैं। तो इसीलिए मैंने इस दो चैप्टर को एक ही मंथ में रखा है। इसके लिए मैंने छः क्लासेस लिए, इसके लिए मैंने छः क्लासेस लिए। उसके बाद मैंने अप्रैल मंथ में माई बॉडी को रखा है पूरे ट्वेल्व क्लास, क्योंकि इसमें माई बॉडी के साथ साथ सेंस ऑर्गन्स भी बताए जाते हैं कि हमारे फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं और वो हमें किस किस तरह से हेल्प करते हैं। तो इसीलिए मैंने माई बॉडी चैप्टर को सेपरेट रखा है, अलग रखा है। उसके बाद मैंने एनिमल्स और प्लांट्स को एक करके मई मंथ में रखा है। एनिमल के लिए मैंने छः क्लासेस लिए और प्लांट्स के लिए मैंने छः क्लासेस लिए। उसके बाद जून में मैंने एयर क्लासेस के लिए ट्वेल्व क्लासेस सेलेक्ट कर लिए। इसके बाद जब ये हो जाता है तो उसके बाद भी मे-, मेरे पास वन मंथ एक्स्ट्रा बच जाता है, जो, जो कि मैंने जुलाई मंथ रखा है फुल चैप्टर्स को रिवीजन करवाने के लिए, ताकि मैं वापस से बच्चों को एक बार रिवीजन करवा सकूं, जिससे कि मुझे भी पता चल सके कि बच्चे कितने प्रिपेयर्ड हुए हैं। और उसी मंथ में मैं बच्चों का छोटा-छोटा टेस्ट लेती हूँ, जैसा कि यहाँ पर वही प्लान मैंने आपको बताया है जो मैं अपने स्कूल में फॉलो करती हूँ। मैं जब बच्चों को पढ़ाती हूँ तो ये पढ़ाने के बाद मैं पूरा ए वन मंथ, पूरा लास्ट का वन मंथ रिवीजन के लिए रखना पसंद करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि वो मंथ अगर मैं उन्हें पढ़ाऊँगी, उन्हें नई चीज़ सिखाऊँगी, तो फिर वो प्रिपरेशन कब करेंगे, रिवीजन कब करेंगे। तो इसलिए मैं वन मंथ जो है वो पूरा रिवीजन के लिए रखती हूँ, ताकि मुझे भी पता चल सके और बच्चों का भी प्रिपरेशन इस तरह से हो सके कि बच्चे एग्ज़ाम में कॉन्फिडेंटली आंसर लिख सकें। तो इसी तरह से मैं अपना लेसन प्लान बनाती हूँ। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि अगर आप लेसन प्लान बनाते हो किसी भी स्कूल में या किसी भी क्लास के लिए, तो सबसे पहले आपको दिए गए रेफरेंस बुक को आप फॉलो करें। उसमें आप काउंट करें कि आपको टोटल कितने चैप्टर्स उन्हें पढ़ाने हैं। देन आप ये देखें कि आपको क्लासेस कितने मिल रहे हैं, कितने क्लासेस आपको दिए जा रहे हैं, कौन से क्लास को किस तरह से पढ़ाने के लिए। उसके बाद जब आप ये सिलेक्ट कर लेते हो, देन आपको ये डिसाइड करना होता है कि इन छः क्लासों में आप बच्चों को किस तरह से पढ़ाओगे। लाइक फर्स्ट क्लास में आपने उन्हें हु एम आई का इंट्रोडक्शन दिया, लाइक कि इस चैप्टर को, ये चैप्टर है क्या, उन्हें इसके बारे में बताया। लाइक बॉय और गर्ल का डिफरेंस समझाया। अगर कोएड स्कूल है तो बॉय गर्ल का डिफरेंस उन्हें समझ आ गया। लाइक अगर कोएड स्कूल नहीं है, सिर्फ बॉयज़ है, तो अगर आप पढ़ाने वाली टीचर अगर गर्ल है तो आप अपने को लेकर एग्जाम्पल देके उन्हें बता सकते हो कि मैं कौन हूँ, I am a girl and you all are a boy. आप सभी बॉय हो और मैं गर्ल हूँ, तो इससे उनको डिफरेंस समझ में आएगा। हु एम आई में आपको उन्हें बताना है कि जैसे मेरा नाम, मैं टीचर हूँ और मेरा नाम है, लाइक मैं अगर अपना नाम कहूँ, मेरा रियल नेम है नेहा, तो मैं कहूँगी my name is Neha Gupta and आप सभी के नेम अलग अलग हैं। तो आप उन्हें बताओगे कि हु एम आई में हम क्या क्या बताते हैं अपने बारे में। आप अपना एग्जाम्पल लेकर आप बता सकते हो ना कि my name is Neha Gupta, I am a girl, मैं किस क्लास में पढ़ती हूँ, ये सारी बातें हम हु एम आई में बोलते हैं। तो इस तरह करके आपने पूरा एक क्लास इंट्रोडक्शन के लिए ले लिया। दूसरे क्लास में आपने उन्हें कुछ पपेट्स के ज़रिए उन्हें कुछ शो दिखाकर इंट्रोडक्शन करवाने की कोशिश की। लाइक कि एक एक आपने बॉय का डॉल ले लिया, एक आपने गर्ल का डॉल ले लिया और उन्हें बताने लगे कि क्यों इंट्रोडक्शन ज़रूरी है। इंट्रोडक्शन अपने बारे में जानना, बताना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब हम किसी से भी फर्स्ट टाइम मिलते हैं तो हम उन्हें हम अपना इंट्रोडक्शन देते हैं। लेकिन अगर हमें अपना नाम ही नहीं पता होगा, अपने बारे में पता ही नहीं होगा कुछ, तो हम उन्हें इंट्रोडक्शन नहीं दे पाएंगे। फिर आपने दूसरा जो थर्ड क्लास है वो आपने रख लिया कुछ वर्कशीट्स के लिए, जिसमें उन्होंने अपना नाम लिखना सीखा, आपने उन्हें सिखाया, आई I mean mean, आपने उन्हें उनका नाम लिखना सिखाया, लाइक जैसे बच्चों को दिया जाता है, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे एक वर्कशीट दिखा सकती हूँ, ये यहाँ पर दिया गया है, आपने लिख दिया ये क्वेश्चन, उन्होंने यहाँ पर अपना नाम लिखा। क्योंकि वो यूकेजी में आ गए हैं तो उन्हें जो है ए बी सी डी ये सब का तो अच्छा ही नॉलेज है, उन उन धीरे धीरे वो अपना जो है नाम लिखना सीखते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक छोटा सा पूरा एग्जाम्पल है हु एम आई का, आपने यही छोटा सा एग्जाम्पल उन्हें वर्कशीट में दिया। I am a boy या गर्ल में वो खुद से टिक करते हैं, अगर वो लड़के हैं तो वो बॉय में टिक करेंगे, गर्ल है तो वो गर्ल में टिक करेगी। I am dash years old, वो कितने साल के हैं, तो उन्होंने यहाँ पर लिख दिया लाइक सिक्स फाइव, जो जिस भी एज के वो हैं, क्योंकि उन्हें नंबरिंग भी आ जाती है, नंबर के spellings. The name of my school is, अब ये थोड़ा सा टफ है, ये चाहे तो आप इसमें रख सकते हैं और ना चाहे तो नहीं भी रख सकते हैं। माई बर्थडे इज़ ऑन, इन सब के बदले आप कुछ इजी इजी तरीके उन्हें हु एम आई में सिखा सकते हैं। लाइक कि मैं किस क्लास में पढ़ता हूँ, तो यू के जी, यू के जी लिखना काफ़ी आसान है, जस्ट यू के जी, बहुत बड़ा स्पेलिंग नहीं है, सिंपल है यू के जी, तो आप ये डाल सकते हो। नेम ऑफ स्कूल की जगह आप स्टैंडर्ड डाल सकते हो कि आप किस स्टैंडर्ड में पढ़ते हो, तो ये आपने डाल दिया। इसी तरह करके जो है आपको हु एम आई आपने सिक्स क्लासेस में कंप्लीट करा दिया। अब नेक्स्ट जो सिक्स क्लासेस आप स्टार्ट कर रहे हो तो उसमें आपने माई फैमिली के बारे में बताया। Like what is family, family होता क्या है, ए ग्रुप ऑफ मेंबर्स, बहुत सारे लोग जो एक साथ रहते हैं, एक घर पर रहते हैं, उन्हें हम फैमिली कहते हैं। फैमिली कितनी तरह की होती है, तो न्यूक्लियर होती है, जॉइंट होती है और सिंगल पेरेंट फैमिली होती है। एक दिन एक क्लास में आपने पूरा इंट्रोडक्शन दिया। नेक्स्ट क्लास में आपने कुछ पिक्चर्स ड्रॉ किए, या तो बोर्ड पर या तो फिर आजकल जो I means उन्हें टीवी पर दिखाकर या फिर पपेट शो के ज़रिए या फिर आपके बुक में अगर डायग्राम्स बने हैं तो आपने उसमें दिखाकर उन्हें बताया कि ये फादर है, ये मदर है, या फिर आपने बच्चों से पूछा कि आपके फैमिली में कौन-कौन रहते हैं, आपके पापा, आपके मम्मी, आपके दादा दादी, इस तरह करके आपने उन्हें थोड़ा सा you know introduction दिया, सब कुछ दिखाया पिक्चर्स के ज़रिए। उसके बाद नेक्स्ट थर्ड क्लास में आपने उन्हें वर्कशीट दिया। वर्कशीट कैसे दिया आपने? लाइक आप देख सकते हैं इस बुक में एक वर्कशीट है कि यहाँ पर जो है फर्स्ट लेटर लिखना है मदर। जैसे कि बच्चों को साउंड सिखाया जाता है मदर म, तो वो एम यहाँ लिख सकते हैं मदर। उन्होंने पिक्चर भी देखा, ये ममा की पिक्चर है, आई मीन मदर की पिक्चर है, उन्होंने यहाँ मदर, फादर, ग्रैंड माँ, ग्रैंड पा, ब्रदर, सिस्टर, इस तरह का किया। या फिर आप इस तरह का भी वर्कशीट दे सकते हैं। यहाँ पूरा स्पेलिंग लिखा है और यहाँ पिक्चर है, उन्हें मैच करना है। इस तरह का छोटा मोटा वर्कशीट आप उन्हें दे सकते हो। इस तरह के LessonPlan आप कर सकते हो। अगर आप उन्हें हिंदी सिखा रहे हो तो जैसे यहाँ मैंने अभी हिंदी का कुछ एक दो न्यू वर्कशीट्स यहाँ पर बनाया है। ये आ की मात्रा जब मैं बच्चों को सिखाऊंगी तो मैं इस तरह से उन्हें वर्कशीट दूंगी। पहले तो मैं दूंगी कि ये, पहले मैं उन्हें फर्स्ट डे जो है ये आ की मात्रा वाले शब्द पढ़ाऊंगी, उन्हें बताऊंगी कि आ की मात्रा हम कैसे समझते हैं, ये हमारे आ की मात्रा होती है, इस सब के बारे में इंट्रोडक्शन दूंगी। उसके बाद मैं उन्हें वर्कशीट दूंगी जिससे कि वो ये इस तरह से शब्दों को जोड़कर जो है मात्राओं को जोड़कर शब्द बनाएंगे। उसके बाद वो पिक्चर को देखकर कोशिश करेंगे लिखने की। यहाँ पर फिर वो शब्दों को उल्टा शब्द, मतलब यहाँ मात्रा नहीं लगाया मैंने, वो मात्रा को ऐड करेंगे जिससे कि उन्हें पता चलेगा कि हम यहाँ पर आ की मात्रा जोड़ रहे हैं और जो मात्रा हम जोड़ रहे हैं वो आ की मात्रा होती है। तो इस तरह करके यहाँ पर बहुत सारी वर्कशीट्स मैंने तैयार कर ली है कि मैं इस तरह से बच्चों को करवाऊंगी। यहाँ पर मैंने उल्टे शब्द लिखे हैं, उन्हें उसे सीधा करके एक शब्द बनाना है, एक सही शब्द बनाना है। उसके बाद यहाँ पर उन्हें सही शब्द पर गोला लगाना है। जैसे कि ये सात लिखा है मैंने, उन्हें उन्हें पता होना चाहिए कि सात का सही स्पेलिंग हिंदी में सही हम क्या शब्द होता है सात का, तो सात ऐसे लिखते हैं। तो इस तरह करके ही आपको प्लान करना होता है कि आप बच्चों को कैसे पढ़ाओगे, किस तरह से पढ़ाओगे। फर्स्ट डे आप उन्हें इंट्रोडक्शन करवाओ चैप्टर के ऊपर कि आप उन्हें क्या चैप्टर पढ़ाने जा रहे हो। सेकेंड डे आपको उन्हें उसके बारे में थोड़ा और डिटेल आप दे सकते हो, लाइक उनसे पूछ कर, लाइक अगर आप फैमिली के बारे में पढ़ा रहे हो तो आप उनसे पूछ सकते हो कि आप जॉइंट फैमिली हो या फिर सिंगल पेरेंट फैमिली हो या फिर न्यूक्लियर फैमिली हो। आप उन्हें बता सकते हो कि न्यूक्लियर फैमिली में कौन-कौन से मेंबर होते हैं, जॉइंट फैमिली में कौन-कौन से मेंबर होते हैं। तो ये सब करके ही आपको अपने जो चैप्टर है उसको डिवाइड कर लेना होता है अपने क्लास के अकॉर्डिंग। आपको जिस हिसाब से क्लास मिलते हैं आपको उसी हिसाब से चैप्टर को डिवाइड कर लेना होता है। तो मैं ये समझती हूँ कि आज जो मैंने आपको बताया है उससे आपको ये सभी कुछ जो है क्लियर हो गया होगा कि आपको किस तरह से लेसन प्लान बनाना पड़ता है। जैसे कि यहाँ मैंने आपको सैम्पल भी दिखाया है, ये हिंदी की है, और फिर मैं आपको यहाँ इंग्लिश की भी दिखा देती हूँ। जैसे कि ये उन्होंने जनवरी में लिटरेचर से ये एक रिवीजन लेसन लिया है और यहाँ देखिए उन्होंने पीरियड्स भी लिख दिया है। इसका मतलब कि वो तीन पीरियड तक रिवीजन करवाएंगे। जो उन्हें तीन मिलेगा इंग्लिश के क्लासेस, वो उनमें सिर्फ रिवीजन करवाएंगे। रिवीजन में जैसे कि लेसन वन इस तरह का यहाँ पर लेसन टू उन्होंने लिख दिया है, लेसन थ्री तक वो रिवीजन करवाएंगे। उसके बाद फरवरी में वो लेसन थ्री का और भी कुछ डिटेल ग्रामर करवाएंगे। लेसन फोर में वो स्टार्ट करेंगे lesson four, start lesson four, उसके बाद स्टार्ट करेंगे लेसन फाइव, मतलब थ्री फोर फाइव, तीन लेसन वो फरवरी मंथ में करेंगे। मार्च में वो लेसन सिक्स स्टार्ट करेंगे और rest of five periods revision, मतलब बाकी के जो बच्चे पाँच पीरियड्स रहेंगे उनके पास, वो उनमें बाकी पढ़ाए हुए चैप्टर्स को रिवीजन करवाएंगे। फर्स्ट सेमेस्टर एग्ज़ाम, उसके बाद उनका अप्रैल मंथ में फर्स्ट सेमेस्टर यानी कि फर्स्ट एग्ज़ाम उनका जो है वो होता है। तो इसीलिए उन्होंने जो पाँच पीरियड्स है उसको बाकी बचे हुए पाँच पाँच पीरियड्स को उन्होंने रिवीजन के लिए छोड़ दिया है। तो इसी तरह से आपको पहले ये पता करना होता है कि आपका सिलेबस कितना है, यानी कि आपका चैप्टर्स कितने हैं सब्जेक्ट्स में, और आपको क्लासेस कितने दिए जा रहे हैं। क्योंकि जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि आपके सब्जेक्ट्स कितने हैं और आपके क्लासेस कितने हैं, आप अपने लेसन प्लान को कम्प्लीटली नहीं बना पाओगे। तो I hope कि आज जो मैंने ये बताया है आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और आपको बहुत ही आसानी हो हो जाएगी अब लेसन प्लान डिसाइड करने में, क्योंकि मैं भी अपना लेसन प्लान इसी तरह से बनाती हूँ। और अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल रहा हो, आपको क्लियर हुआ हो कि हाँ लेसन प्लान किस तरह से बनाना है, तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में एक मैसेज ज़रूर करिएगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो वो भी आप अपना डाउट नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपके उस डाउट को मैं क्लियर कर सकूँ। Thank you so much for watching my video. मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। आगे ऐसे काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस आएंगे और आपके लिए वो ज़रूर हेल्पफुल रहेंगे। सो प्लीज़ अगर आप न्यू फ्रेशर्स टीचर्स हैं और आपको और भी बहुत कुछ सीखना है टीचिंग प्रोफेशन से रिलेटेड, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.